प्रवेश कर जाएंगे अनुराधा नक्षद्र के नक्षद्र स्वामी शनी देव हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर शारिरिक रूप से मजबूत स्वादिष्ट भोजन करने के इच्छुप सतंत्र विचारधारा वाले यात्रा प्रिय मानसिक्ता वाले होते हैं ऐसे जातक द्रेड निश्चाई, उत्साही, गुप्त कारियों में विशेश निपुड, प्रतिशोत की भावना रखने वाले, बिग्यान तथा तकनीकी कारियों में रूची रखने वाले 29 लोरूच अहिलासी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा मंगल, सनी और बुद्ध की इस्तिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे, चंद्रमा आज भी व्रिष्चिक रासी में ही चलते रहेंगे, जिसके रासी स्वामी मंगल देव हैं दिन में 11 बच कर 45 मिनट के बाद जेश्ठा नक्षटर लग जाएगा, जिसके नक्षटर स्वामी बुद्ध देव हैं इसलिए सुबह की सुरुवाद चंद्रमा के सनी के नक्षटर से होगी, मगर दो पहर बाद बुद्ध के नक्षटर का फल कायम रहेगा आज भी राहू की दिश्टी नीच के चंद्रमा पर ब्रिहस्पति के साथ बनी रहेगी, मगर नक्षटर दो पहर तक शनी का होगा ततपस्चात बुद्ध का कायम रहेगा, ठोस और महत्पुल नेड़ें दो पहर के बाद लेना चाहिए ब्यावसाई की योजनाव में सहयोग मिलेगा, आठिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा बुद्धि कोशल का विशलेशन आत्मक पहलू मजबूत रहेगा धन खर्च की इस्थिती भी संभावित है और स्वास संबंधी मामलों में सावधानी अप्यक्षित है मेश राशिक के जातकों के कारियों में नीरंतरता बनी रहेगी और आठिक सहयोग जारी रहेगा मगर आत्मिश्वास में उतार चड़ाव, मन में नकारात्मक विचारों का आना और स्वास्त के प्रतिय और संतुष्टी महसूस हो सकती है कार योजनाओं में भागी दारी सफल रहेगी मगर कुछ कार्यों में रुकावट या बाधा आ सकती है सम्मंदित मामलों में यात्रा भी संभावित है बिरोधियों की वज़ा से अनावर्षत चिंता और हतोत साहित महसूस करेंगे सिक्षा प्रत्योगिता में अनकूलता मिलेगी पारिवारिक, सुख, सभाद और सामाजिक मान प्रतिष्था में बिद्धी होगी वैवाएक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश राशे के जात्कों को स्वास संबंधी जटिलताओं के प्रतिसावधानी रखनी चाहिए आत्मिश्वास में कमी, दुविधा, पूर्ण इस्थिती का पैदा होना और कारियों में रुकावट का संकेत भी मिलता है मगर साजेदारी राफदाएक रहेगी हाला कि कारियों की अधिकता और नए प्रस्तावों के सामने आने का संकेत भी मिलता है सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, सासन सब्ताव अधिकारियों से सहीयोग मिलता रहेगा ग्रिहोप योगी वस्तों में ब्रिद्धी होगी रुके हुए सरकारी कामकाज पूरे होंगे मगर स्वास संबंदी सावधानी बिशेश तोर पर रखनी चाहिए साथ ही पत्नी के स्वास पर भी ध्यान देना चाहिए मिथों डासे के जातकों के लिए कारेच छेतर के विकास और नई कार्योजनाओं के बिश्तार का योग चल रहा है रचनात्मक सक्रियता कार्योजनाओं को सफल बनाने में सक्षम होंगी मगर कुछ वाहिया कारकों से यावरोत की संभावना भी बनती है साजेदारी सफल रहेगी इस्वरी पेरणा और प्रशासनिक सहयोग जारी रहेगा आर्थिक वक्ष में थोड़ी कमी संभावित है मगर रूकी हुई योजनाए चालू हो सकती है नीजी निवेश लाफदायक रहेगा सिक्षा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी मगर मन में नकारात्मक विचारों का दोर और स्वास संबन्धी जटिलताओं का संकेद भी मिलता है साज़ानी अपेक्षित है करक राशी वाले जात्कों के लिए कारेश शेतर का विकास होगा और आखिक लाफ में सहयोग मिलता रहेगा आपकी कार्यों जनाए सकारात्मक रूप से चलती रहेंगी अधिकारियों के उचित दिशा निर्देश से आर्थिक लाफ संबव है चंद्रमा के नीच राशी में होने से आपके वुर्जास तर रात्मिश्वास में उतार चड़ाओ बना रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी साजेदारी के काम आज के लिए लाभडायक रहेंगे पारिवारिक दाईत की पूर्टी में चिंता बनी रहेगी और संसाधनों पर खर्ट संबव है स्वास संबंधी भी से सावधानी रखनी चाहिए वहन सावधानी से चलाएं और पारिवारिक सुख सभाद को बनाई रखने की कोशिश करें सिंग रासी के जातकों के लिए कारेच्षेद से उसाह और मन मुताबिक आर्थिक लाभ बना रहेगा प्रयासों में सफलता मिलेगी मगर रुके हुए सरकारी कामकाज में विवाद और हस्तक छेप संभावित है हाला कि नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आपके मेहनत और डिढ़िच्छा सकती से कारेच्षेद के बिस्तार में मदद मिलेगी अधिकारियों की प्रेरणा और कारेच्षेद में प्रोनती के अवसर सामने आएंगे विध्यातियों को अध्यापन में सहयोग मिलेगा नवीन योजनाव की बुनियाद मजबूत होगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कन्याराशि के जात्कों को कारेच्षेद में बिस्तार का मौका मिलेगा अपने बुद्धी, चातूरी और वाणी का प्रभाव कारेच्षेद में लावदी लाएगी साजेदारी के प्रस्ताव भी लावदायक सिद्ध होंगे मगर मन में भ्रह्म वा नकारात्मक भावों के उतार चड़ाओ से कुछ कामों में अवरोध संभावित है हाला कि आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, बच्चों से संबंधित मामलों में चिंता लगी रहेगी और अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल है, पारिवारिक दाहित की पूर्ती होगी वैवाहिक प्रयास पलिभूत होंगे और मौसम संबंधि आवस्चक सावधानी बनाए रखे तुला रासिके जातकों को वाणी में संयम और विचारों में सुधार की प्रिणा मिलेगी आपके द्वारा किये गए प्रयास सफल होंगे और उर्जा स्तर में पृध्धी होगी अपनी कारी और जचनाव को सुचारू ढंग से पूरा करने में सहयोग मिलेगा आर्थिक लाव मेहनत के अनुसार मिलता जाएगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी ब्यावर्साइक लेन देन में सावधानी रखें और नकारात्मक विचारों वाले व्रक्तियों से दूर रहें सासन सत्ताव और राजनीतिक व्यक्षियों से सहयोग मिलेगा सामाजिक मानपतिष्ठा बनी रहेगी महत्पूर निरने लेने में और मौसम के प्रति सावधानी रखनी चाहिए साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिष्चिक रासी वाले जात्कों के लिए आज का किया गया पूर साथ साथ तक होगा चली आ रही रुकावटें खत्म होंगी चंद्रमा आपकी रासी पर ही हैं मगर यह उनकी नीच रासी है रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी मगर भावना प्रदान सोच बिक्सित होगी मन में उठरा है नकारात्मक विचारों को नियंतित करना जरूरी होगा धैर्य और सैयम से काम लेते हुए प्रयास जारी रखें भ्रहम के इस्तिती संभावित है आठिक लाव सामाने रहेगा मित्रों वा सहयोगियों से भी लाव संभाव है विद्याखियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सिच्छा प्रत योगता में सफलता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा धनुराश के जात्कों के बढ़े हुए आत्विश्वास और दिढ़िच्छा सक्ती का लाव कारेच छेत्र के प्रगती में सहायक होगा और निरंतरता बनी रहेगी मगर महिला वर्क से सावधानी अपेक्षित है आर्थिक वक्ष मजबूत रहेगा संतान संबंधि दायुत की पूर्ती होगी और संबंधित मामलों में खर्ट संभव है कारेच छेत्र में यात्रा का योग बनता है और नई कारियोजनाव के विस्तार में अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा मगर किसी मामले को लेकर अनावसक वादविवाद और हस्तक छेप संभावित है सावधानी बनाए रखें विध्यातियों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा सिछा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और गृहोप योगी वस्तुओं में विध्धी होगी मकर राशिक के जात्कों को तादकालिक भावावेश को नियंतित रखना चाहिए केतु मंगल का योग आपकी राशी पर है और नीचस्त चंद्रमा ग्यारावे घर में चल रहे हैं साथ ही राहू की पंचम दिश्टी चंद्रमा पर पड़ रही है जो की सामाजिक और व्यक्तिगत रूप से मानसिक सोच को प्रभावित कर सकते हैं हाला कि अधिकारियों का सहयोग और विभागी अनकूलता बनी रहेगी आठिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा कारेच्छत में रचनात्मक दबाव जारी है साजेदारी सफल रहेगी पारिवारिक सुख संतुष्टी में ब्रिद्धी होगी विद्यार्थियों के लिए आज का समय अनकूल रहेगा सिच्छा प्रद्योगता में सहयोग मिलेगा प्रयास जारी रखें और स्वास संबंधी आवस्षक सावधानी बनाए रखें कुम्बराशिक जात्कों के आत्मिश्वास और उर्जास्तर में ब्रिद्धी होगी और कारिप्षेत्र में इसका लाव मिलेगा मगर मानसिक समरेदन सीद्था और विरोधियों के सक्री होने से योजनाए प्रभावित हो सकती है सावधानी अप्यक्षित है हाला कि कारी और जनाव की निरंतरता बनी रहेगी और साजेदारी के प्रस्ताव लावधायक रहेगे आर्थिक लावमन मुताबिक मिलता जाएगा वैवाहिक प्रस्ताव सफल रहेंगे विद्ध्यातियों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा मीन राशी के जात्कों के लिए आर्थिक वक्ष मजबूत होगा आयके नय स्रोत बनेंगे और धार्मिक भावना बलवती होगी चल रही योजनाव में गती आएगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे आर्थिक लाव के लिए सहयोग जारी रहेगा रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे विरोधियों से सावधानी और सार्थक पहल जारी रखें पारिवारिक सदस्यों की सलाह पर अमल करें लाव मिलेगा नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साथ ही मौसं संबंधी संक्रमन से सावधानी रखनी चाहिए सिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें वैवाईक प्रयास सार्थक होंगे और देव दर्शन के योग बनते हैं आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए